दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, क्या वाकई केंद्र के मंत्रिमंडल में फेरबदल करके जिन चेहरों को शामिल किया जाए उन चेहरों के आसरे राज्यों में चुनाव जीते जा सकते हैं? जो चेहरे मंत्री बनाए जाएं उनकी जातियों पर खास तौर पर अगर पैनी निगाह रखी जाए तो फिर मंत्री बनने के बाद उस समुदाय विशेष के वोट क्या वाकई उस पार्टी को मिलने लगेंगे जिस पार्टी की सत्ता केंद्र में है और राज्य में वो चाहती है कि सत्ता बरकरार रहे या सत्ता उसे मिल जाए? या फिर इस देश के भीतर में जब मुश्किल हालात से देश लगातार गुजर रहा है और इस गुजरती हुई परिस्थितियों के बीच लोगों के सामने ऐसे बहुत सारे सवाल जिंदगी जीने के दौर को लेकर रहे, तो क्या तमाम मंत्रालयों के मंत्रियों को हटाकर यह संदेश दिया जा सकता है कि देखिए आपके मुश्किल परिस्थितियों को लाने वाले मंत्रियों को हमने हटा दिया, कुछ नए चेहरे शामिल कर लिए, जो गठबंधन के सहयोगी दल हैं, छोटे-छोटे दल हैं, उनको भी मंत्री बना दिया। ये तमाम परिस्थितियां क्या वाकई मोदी सरकार के साथ फिट बैठती है? खास तौर से तब जब बीते सात बरस की हकीकत यही है, इस देश के भीतर में सिर्फ एक ही आवाज सुनाई देती है और आप मंत्रिमंडल में किसी भी मंत्री का नाम जानने की कोशिश नहीं करते हैं। किसी भी मंत्रालय से जुड़ा हुआ कोई भी बड़ा निर्णय जब लिया जाता है तो उसका ऐलान इस देश के प्रधानमंत्री ही करते हैं। तो क्या यह माना जाए कि ताकत जिनके पास है वह जिम्मेदारी लेने से घबराते हैं और जिम्मेदारी देने की फौज अब सतहत्तर की हो गई है, लेकिन ताकत सिर्फ डेढ़ मंत्रियों में सिमटी हुई है। एक देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और आधे देश के गृह मंत्री अमित शाह। इसके बाद क्या आप गिनती भूल जाएंगे या फिर गिनना शुरू करेंगे कि दरअसल जितना बड़ी लोकसभा होती है उसके पंद्रह फीसदी लोगों को आप मंत्री बना सकते हैं, तो उस लिहाज से लगभग आंकड़े इक्यासी के बैठते हैं और आज सतहत्तर को जिम्मेदारी दे दी गई, यानी सतहत्तर विभाग इस देश के भीतर में काम करेंगे। यानी कैबिनेट स्तर के मंत्री स्वतंत्र प्रभार संभाले हुए और कैबिनेट के मातहत काम करने वाले राज्य मंत्रियों की समूची फौज सतहत्तर लोगों की। इन सतहत्तर लोगों के कच्चे चिट्ठे पर आज हम नहीं जाएंगे, लेकिन समझना आज इस बात को लेकर है, जिन मंत्रियों को हटाया गया और जो मीडिया के भीतर चर्चाओं में, बौद्धिक जगत में जो चर्चा चल निकली, उसमें क्या किसी ने भी नाम लिया? बीते डेढ़ बरस के भीतर इस देश में सबसे बड़ी जिम्मेदारी किसकी थी और उसने जिम्मेदारी अगर नहीं निभाई तो उसे हटाया क्यों नहीं गया? गृहमंत्री, देश के गृहमंत्री अमित शाह, इनकी जिम्मेदारी इस महामारी के दौर में क्या थी और वो क्या वाकई नजर आ रहे थे?
यह हर कोई जानता है कि इस देश के हेल्थ मिनिस्टर फेल हो गए, डॉक्टर हर्षवर्धन से इस्तीफा ले लिया गया। यह हर कोई जानता है कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तौर पर इस देश ने कानूनी पचड़ों में फंसकर जिस तरीके से Twitter का जिक्र हो या देश के भीतर जो भी कानून काम कर रहा हो, चाहे वो यूएपीए क्यों ना हो, उसके मद्देनजर इस देश के कानून मंत्री की छुट्टी कर दी गई क्या? और इस देश की मीडिया को जिस रूप में संभालना था उसमें सूचना प्रसारण मंत्री क्या वाकई केंद्रीय मंत्री रहते हुए फेल हो गए तो प्रकाश जावड़ेकर की भी छुट्टी कर दी गई। और इस दौर में सारे शिक्षण संस्थान ठप पड़े हैं, कोई विजन काम नहीं कर पा रहा है कि आखिर इस देश के छात्रों की शिक्षा का आने वाले वक्त में क्या होगा। तो क्या यह माना जाए कि इसीलिए शिक्षा मंत्री निशंक की भी छुट्टी कर दी गई? यानी दर्जन भर मंत्रियों की छुट्टी का आधार क्या है? और लगभग 33 नए चेहरों को मंत्रिमंडल में लाने की वजह क्या है? और उसमें से आधे दर्जन जो पुराने स्टेट मिनिस्टर्स थे, स्वतंत्र प्रभार संभाले हुए थे, उनको प्रमोशन देने का मतलब क्या है? ये सारे सवाल हर जहन में आने चाहिए, खासतौर से तब जब राज्यों के चुनाव पर दृष्टिबोध इस देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल का हो, खासतौर से तब जब यह दिखाया जा रहा हो कि दरअसल मंत्रिमंडल का मतलब इस देश को संभालना होता है, लेकिन औपचारिक नहीं, अनौपचारिक तौर पर भी इस देश के भीतर जब मैसेज यह दिया जाता हो कि हम बहुत कठोर हैं और कठोर निर्णय लेंगे, तो हमें लगता है आज चंद दस्तावेजों को आप टटोलिए और समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इस दौर के भीतर में एमएसएमई, एजुकेशन, हेल्थ, फाइनेंस यानी पूरी तरीके से बैंक, कॉरपोरेट का दिवालिया होना, इंडस्ट्री को लेकर नो प्रोडक्शन की स्थिति में आ जाना और इस देश के भीतर में गरीबों को रोजगार, मनरेगा से जुड़े हुए मजदूरों के सामने संकट भी और साथ ही साथ डिग्रीधारी युवाओं की एक बड़ी फौज। तो क्या वाकई लेबर मिनिस्टर बदल दें, एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर बदल दें, एमएसएमई से जुड़ा हुआ मंत्री बदल डालें, उससे क्या वाकई जिम्मेदारी और पल्ला झाड़ने की परिस्थिति उभर कर आ जाएगी? हो सकता है आ रही हो, लेकिन अब तो 77 लोगों की जिम्मेदारी है, लेकिन पूरा देश जानता है कि ताकत दो ही हाथों में है। और यह भी हर कोई समझ रहा है जब जातियों के समीकरण बैठ रहे हैं और राज्यों में जितनी संख्या जिस राज्य के मंत्रियों की है उसमें आने वाले वक्त में उत्तर प्रदेश में चुनाव है तो 7 मंत्री वहां से हैं जो शपथ लेते हैं। गुजरात में भी अगले साल नवंबर में चुनाव होने हैं तो 5 मंत्री वहां के भी आ जाते हैं। नीतीश कुमार आंखें तरेर रहे हैं, वो एलजेपी तोड़ चुके हैं।
उनका मैसेज बहुत साफ था इस बार कि हमारे अगर चार सदस्यों को आपने जगह नहीं दी तो मुश्किल हो जाएगी। यानी नीतीश अपने कद को बढ़ा रहे हैं जानते समझते हुए कि कल तक वह इसलिए bjp के साथ खड़े थे क्योंकि bjp के जो नेता सुशील मोदी उनके साथ थे, वो कहीं ना कहीं bjp को भी साधते थे और नीतीश कुमार को भी आगे बढ़ाते थे। लेकिन अब वह दिल्ली में है और मंत्री नहीं है, इस बार भी मंत्री नहीं बन पाए और bjp की जो टीम बिहार में काम कर रही है उसे साधना नीतीश कुमार के बाएं हाथ का खेल है। अपनी संख्या वो धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं और संख्या अगर नहीं बढ़ाएंगे और अगर वो अलग हो जाएंगे तो मोदी भी इस बात को समझ रहे हैं, यानी आने वाले वक्त में जब 2024 में चुनाव होंगे तो इस बात को वो समझ पा रहे हैं कि बिहार की 40 सीटें बड़ी मायने रखती है। वहां से bjp के भी 18 सांसद हैं, 17 सांसद जेडीयू के हैं, तीन सांसद जो अब निकल कर आ गए वो एलजेपी के थे जो नीतीश के साथ हैं। तो नीतीश सांसदों की संख्या में भी अगर उनको साथ ले लेंगे तो उनकी संख्या 20 हो जाएगी। यानी नीतीश अपनी ताकत का इजहार जब कर रहे हैं तो इसका दूसरा मैसेज, क्या वाकई इन सात बरस के बाद नरेंद्र मोदी कमजोर हो चले हैं? कमजोर का मतलब यह है वो जान चुके हैं सिर्फ उनके चेहरे के आसरे लोग वोट नहीं देंगे। वो समझ चुके हैं कि छोटे-छोटे दलों को साथ लेकर केंद्र में मंत्री बनाकर शायद कुछ चीजें साधी जा सकती है और आने वाले वक्त में चुनाव तो उन्हें जीतना है 2024 का। तो इसकी बिसात क्या तमाम राज्यों को लेकर बिछाई गई और महाराष्ट्र के भी चार मंत्रियों को वहां से जब शपथ दिलाई गई तो वो जान रहे हैं आने वाले वक्त में पता नहीं शिवसेना ने अगर वाकई साथ नहीं छोड़ा congress और एनसीपी का, तब महाराष्ट्र में भी उनकी स्थिति बुरी गत वाली हो जाएगी। तो ऐसे में वह इलाकों को चुनते हैं, कोंकण से वह लेकर आते हैं राणे को, एक जगह से वो मराठवाड़ा के रीजन से किसी को चुनते हैं, कहीं से विदर्भ से चुनते हैं। ये सारी परिस्थितियों को वो मिलाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि दरअसल तमाम जगहों पर अगर उनके नुमाइंदे उस जगह से केंद्र में मोदी सरकार में शामिल हो जाएंगे तो वह मोदी का चेहरा लिए हुए अपने अपने इलाके में प्रचार प्रसार करेंगे और ना चाहते हुए भी वह जो भी प्रसाद अपने वोटरों को वहां पर बांटेंगे वह वोटरों को प्रसाद बांटने की एवज में उनको ही लाभ होगा। लेकिन एक दूसरा सवाल फिर निकलता है। संतोष गंगवार बरेली से आते हैं, बड़े लोकप्रिय हैं, 1989 के बाद से लगातार चुनाव जीतते चले आए हैं। उनको भी छुट्टी कर दी गई। क्यों छुट्टी की गई? क्योंकि जिस वक्त महामारी का दौर था और मरीजों को अस्पताल चाहिए, बरेली के लोगों को भी अस्पताल चाहिए था, ऑक्सीजन चाहिए था। उन्होंने निशाने पर योगी सरकार को लिया। योगी सरकार का मतलब था उसकी गूंज मोदी सरकार तक में सुनाई दी और उनकी छुट्टी कर दी गई। यानी किस तरीके से चेक एंड बैलेंस करने की परिस्थिति में 77 की फौज केंद्रीय मंत्रिमंडल के तौर पर तैयार है। जाहिर है जो मंत्री बन रहा होगा उसका चेहरा मुस्कुरा रहा होगा, जिनकी छुट्टी हो गई होगी उनके भीतर एक निराशा का भाव होगा। लेकिन मैसेज बहुत साफ है, जिसे चाहें, जब चाहें, जिस रूप में चाहें, वो अपने आप को किसी भी रूप में हैवी वेट ना समझे। वह यह ना समझे कि आने वाले वक्त में वो मंत्री बना रह जाएगा। रविशंकर प्रसाद, अगर याद ना हो तो याद कीजिए, सेंट्रल हॉल में जब पहला भाषण प्रधानमंत्री मोदी ने दिया था, उस वक्त उनकी आँखों से आँसू छलछला गए थे। उस वक्त सामने बैठा हुआ कोई शख्स अगर रोया था तो वह रविशंकर प्रसाद थे। हम जिक्र 2014 के मई जून का कर रहे हैं आपसे, और इतने बरस तक वो लगातार मंत्री रहे। प्रकाश जावड़ेकर लगातार मंत्री बने रहे। हर्षवर्धन को भी महत्व दिया गया, दिल्ली में भी महत्व दिया गया, पार्टी के भीतर भी महत्व दिया गया, मंत्री बनाकर भी महत्व दिया गया, उनकी भी छुट्टी हो गई। निशंक उत्तराखंड से निकल कर आए पूर्व मुख्यमंत्री थे, उनको यहां पर एचआरडी मिनिस्ट्री और फिर शिक्षा मंत्री के तौर पर जब उन्हें बनाया गया तो एक लिहाज से उनकी पॉलिटिकल डेथ आज हो गई। ना वो उत्तराखंड लौट सकते हैं, ना वो पार्टी के भीतर किसी तरीके से अपने आप को आगे बढ़ा सकते और ना ही केंद्र में मंत्री है। तो क्या वाकई सियासत का ये एक ऐसा खेल है मंत्रिमंडल विस्तार जिसके जरिए सबको जमीन दिखाई जा सकती है, या फिर दो संकट से मौजूदा मोदी सरकार गुजर रही है। एक 2024 का ताना बाना उसे इस तरीके से बुनना है कि किसी भी हालत में अब हर प्रांत में, हर प्रांत के भीतर के छोटे-छोटे हिस्सों में जहां जिसकी पहचान हो, वो पश्चिम बंगाल का भी इलाका हो सकता है। पश्चिम बंगाल के लोगों को भी आज तरजीह दी गई, वहां से भी चार मंत्रियों को बना दिया गया। यह तरजीह इसलिए दी गई क्योंकि आने वाले वक्त में 2024 में ममता बनर्जी जिस तेजी से आगे बढ़ रही है और माना जा रहा है जो 70 विधायक bjp के, उसमें से लगभग दो तिहाई तो निकलकर टीएमसी के साथ चले जाएंगे, तब हथेली खाली हो जाएगी bjp की। लेकिन निशाने पर तो 2024 को रखना है, तो वहां जीत कैसे मिलेगी? बिहार में झुके नीतीश के सामने, बंगाल में प्राथमिकता दी यह सोचकर कि ममता बनर्जी हावी ना हो जाए। महाराष्ट्र को लेकर इसलिए आगे बढ़ चले हैं क्योंकि शिवसेना अपनी अलग राह को पकड़ चुकी है, उन्हें मुख्यमंत्री पद चाहिए, वो दे दिया गया है। इस बीच में हिचकोले खा रहे हैं, हमारे साथ आ जाओ तो मंत्री बना देंगे। लेकिन फिर इसके आगे का सवाल सबसे बड़ा आता है कि जिस एक्सपेंशन को लेकर बीते तीन दिनों से मीडिया के भीतर गूंज थी, बीते डेढ़ महीने से कहा जा रहा था कि हर मंत्रालय की समीक्षा की जा रही है, तो सवाल है कि इस दौर में पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, महंगाई बढ़ती चली गई, लेकिन देश के पेट्रोलियम मंत्री पर कोई आंच नहीं आई। धर्मेंद्र प्रधान कहां से चुनाव लड़ें और कहां जीत जाएं, असंभव सी बात है, नहीं जीत सकते हैं चुनाव। दूसरी तरफ इस देश के भीतर में जो रेलवे को लेकर जहां पर बेरोजगारों को रोजगार देने की परिस्थितियां बनी, वहां भी रेलवे रोजगार नहीं दे पाया। मंत्री पीयूष गोयल हैं, उन पर भी कोई आंच नहीं आई।
नितिन गडकरी को छूना मुश्किल है, राजनाथ सिंह का भी एक अपना कद है, उन्हें छूना मुश्किल है। इसके बाद निर्मला सीतारमन बची, वह एकमात्र ऐसी महिला है जो कि पहचान के तौर पर देश की फाइनेंस मिनिस्टर है, तो उनको अभी डिगाना ठीक नहीं है, क्योंकि अर्थव्यवस्था जब और डामाडोल होगी तब उन्हें बाहर निकाल दिया जाएगा, उनकी छुट्टी कर दी जाएगी और किसी दूसरे को ले आया जाएगा, किसी इकोनॉमिस्ट को ले आया जाएगा। होगा तो फाइनेंशियल कमीशन से ही ले आएंगे, वित्तीय आयोग जो है, होगा तो किसी अर्थशास्त्री को बना देंगे, जैसे एक इंडियन फॉरेन सर्विस के व्यक्ति को विदेश मंत्री बना दिया गया। और जो नौकरशाह होते हैं उनको मंत्री बनाने में बड़ा लाभ होता है, क्योंकि नौकरशाह रिटायर होने के बाद बिल्कुल अपने मालिक के पैरों पर रहता है। वो आईएएस हो, आईपीएस हो, आईएफएस हो, आईआरएस हो, कुछ भी हो। शायद इसीलिए हमने जब परखना शुरू किया कि आखिर कितने लोग हैं इसमें, तेरह एडवोकेट हैं, छह डॉक्टर्स हैं, पांच इंजीनियर हैं, सात ऐसे नौकरशाह हैं जो आईएएस, आईपीएस, आईआरएस कुछ इस तरीके से नौकरशाही के साथ जुड़े रहे। यानी पढ़े लिखों की यह टीम है क्या? जबकि इस देश के भीतर में अर्थशास्त्र के तौर पर जानने वाले लोग जो इस देश के सलाहकार के तौर पर रहे, उनकी भी बात नहीं मानी गई इकोनॉमी को अपनाते वक्त। अरविंद सुब्रमण्यम उसमें पहला नाम आप ले सकते हैं। तो सवाल यह नहीं है कि पढ़े लिखे सामने आए हैं या युवा सामने आए हैं, सवाल यह है निगाहों में क्या है और निशाने पर क्या है। अगर निगाहों में जातियां हैं तो फिर 27 ओबीसी मंत्री हैं इस मंत्रिमंडल के भीतर में। मुस्लिम वोट एक भी नहीं चाहिए तो मुख्तार अब्बास नकवी साहब एक एसेंस के तौर पर मंत्रिमंडल में हैं, लेकिन उसके अलावे हमें नहीं चाहिए क्योंकि हम हिंदू वोट को एकजुट करना चाहते हैं और हम हिंदूवादी पार्टी हैं। यह मैसेज इस देश की सरकार देती है मंत्रिमंडल के जरिए भी। और ओबीसी 27 की संख्या है कि इस देश के भीतर में ओबीसी प्रधानमंत्री है, इसका पहली बार जिक्र इस देश में किसी ने किया तो इसी काल में किया गया जब देश के मौजूदा वक्त में गृह मंत्री, उस वक्त bjp के अध्यक्ष हुआ करते थे अमित शाह, उन्होंने कहा था इस देश में ओबीसी प्राइम मिनिस्टर है। तो ओबीसी का वोट बैंक कितना बड़ा उत्तर प्रदेश में और इस देश के भीतर कितना बड़ा, यह आकलन करते रहिए। जब चुनाव का जिक्र होगा तब किया जाएगा, लेकिन यह सबसे बड़ा तबका है तो 27 मंत्री ओबीसी से आते हैं। अब इसमें एससी, एसटी, अपर कास्ट मत घुसिए इसके भीतर में, वो तमाम सोशल इंजीनियरिंग में फंसते चले जाइएगा। सवाल सबसे बड़ा यह है कि आखिर इन राज्यों को साधने के लिए जिन्हें जिन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया गया, जिस समय देश के सामने सबसे ज्यादा मुश्किल हालात है, उस समय डेढ़ महीने से क्या वाकई एवोल्यूशन चल रहा था अलग-अलग मंत्रालयों का? और देश की इकोनॉमी जब ठप है तो देश के फाइनेंस मिनिस्टर पर कोई आंच क्यों नहीं आती है? बैंकों की स्थिति जब नाजुक है तो फाइनेंस से जुड़े हुए स्टेट मिनिस्टर पर भी आंच क्यों नहीं आती है? उसका प्रमोशन अनुराग ठाकुर का हो गया।
जिनका प्रमोशन हुआ किस वजह से हुआ तर्क ना खोजिए, जिनकी छुट्टी कर दी गई क्यों की गई तर्क ना खोजिए। एक चीज जहन में रखिए कि इस देश के भीतर में प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर के बाद तीसरा कोई नेता है ही नहीं जिसको मास लीडर के तौर पर स्थापित bjp कर पाए, संघ उसको महत्ता दे पाए, इम्पॉसिबल है। और अगर कोई मास लीडर नहीं है तो अभी तक जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी चुनाव जीत कर आता था वह भी जीत पाने की स्थिति में होगा या नहीं होगा, और होगा तो किस पर निर्भर होगा, अब यह बताने की जरूरत नहीं है। यानी कभी भी मंत्रिमंडल के पत्ते फेंटते हुए किसी को भी दरकिनार किया जा सकता है और मंत्रिमंडल के भीतर चाहे आपका पद हायरार्की के लिहाज से सबसे ऊपर क्यों ना हो। जैसे आज शपथ लेने वालों में उसकी लिस्ट हमारे पास आ गई, जो शपथ ले रहे थे उसकी हायरार्की में सबसे पहले नारायण राणे थे। नारायण राणे कोकण से आते हैं, कोकण में शिवसेना का प्रभाव है, bjp वहां घुसना चाहती है, उनको महत्व दे दिया गया। सर्बानंद सोनोवाल दूसरे नंबर पर। असम की जो परिस्थिति है उसमें congress से आए हुए व्यक्ति को फिलहाल मुख्यमंत्री बनाया गया और सोनोवाल अपने तौर पर हंसते मुस्कुराते हुए अपनी गद्दी उन्होंने सौंप दी हेमंत बिस्वाल को। उन्हें दूसरी जगह दी नहीं थी क्योंकि आने वाले वक्त में असम में भी तो लोकसभा के चुनाव होने हैं, कहीं फंस ना जाए मामला। तीसरे नंबर पर वीरेंद्र कुमार आए, टीकमगढ़ के हैं, इनको जगह दी गई थावरचंद गहलोत की जगह। यह कह और सोच कर दी गई कि दरअसल थावरचंद गहलोत से मध्य प्रदेश में जो साधना था हो गया, अब उन्हें राज्यपाल बनाइए और वीरेंद्र कुमार को ले आइए जो कि टीकमगढ़ से आते हैं। उसके बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया का नंबर आया, congress से आए हुए हैं और उनकी महत्ता उनको कौन सी रूप में दी जाए, उसमें चौथे नंबर पर आज हायरार्की में थे, राज्यसभा से चुने गए हैं। उसके बाद आरसीपी सिंह यानी नीतीश के चाणक्य, जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष, उनको मंत्री बनाया गया। अश्वनी वैष्णव जो कि वाजपेयी सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी के निजी सचिव के तौर पर थे, राज्यसभा से आते हैं, उनको भी मंत्री बना दिया गया, वह भी कैबिनेट स्तर पर। पशुपति पारस, कुछ भी झगड़ा हो जाए किसी भी तौर पर हनुमान बन चुके हों अपने तौर पर रामविलास पासवान के बेटे, लेकिन रामविलास पासवान के भाई के साथ अगर सांसदों की संख्या है तो हम उन्हें मंत्री बनाएंगे। चाहे रामविलास पासवान के बेटे चिराग कहते रहे हों कि हम तो मोदी के हनुमान हैं, फिलहाल कोई महत्ता नहीं है और सियासत साधने में कोई जरूरत नहीं है उस हनुमान की जो लंका में आग लगाने निकल पड़ा हो। आग कौन लगाएगा, बुझाएगा कौन, ये आने वाले वक्त में देखेंगे। लेकिन जनता दल यूनाइटेड यानी नीतीश कुमार की जिस चाल ने एलजेपी के भीतर लकीर खींच डाली, उसके लिए चेतावनी कहीं ना कहीं bjp के लिए दिल्ली तक पहुंच गई, शायद इसीलिए। और इस प्रक्रिया के भीतर में जिनको भी आगे बढ़ाया गया उसमें सबसे बड़ा नाम भूपेंद्र यादव का, जो संगठन के तौर पर एक लिहाज से जिस समय अमित शाह अपने तौर पर अध्यक्ष थे, उनके साथ खड़े रहते थे। फिलहाल वहां पर परिवर्तन हुआ और अब जेपी नड्डा हैं तो भूपेंद्र यादव को वहां से ले आकर अब मंत्री बना दिया गया, वह भी कैबिनेट स्तर का। यह एक लंबी फहरिस्त है जिसमें तमाम को बनाया गया, लेकिन उसके नीचे जब जाइएगा तो कई नाम आपके जहन में एक एक करके आएंगे। वो पंकज चौधरी का हो, अनुप्रिया पटेल का हो, अनुप्रिया पटेल भी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश से, एसपी बघेल भी उत्तर प्रदेश से आते हैं। राजीव चंद्रशेखर का नाम भी आपके जहन में आना चाहिए। कहते हैं राजीव चंद्रशेखर ने एक चैनल को खड़ा किया, वो चैनल सिर्फ इस देश की सरकार के लिए बना, बड़े जोर से चिल्लाता है, बड़े जोर से बोलता है। उस चैनल को किस रूप में खड़ा किया जाए, इसके पीछे जो पहला पैसा लगा वो राजीव चंद्रशेखर के जरिए ही लगाया गया। हालांकि बाद में उन्होंने तमाम स्टेक्स उस चैनल वाले को दे दिए और अब वो मन, सब सब कुछ साफ हो गया, तब वो मंत्रिमंडल में आकर अब राज्य स्तर के मंत्री के तौर पर उनकी उपस्थिति दर्ज करा दी गई है। इस फहरिस्त में एक एक नाम जब आप देखना शुरू कीजिएगा तो कुछ नाम आपको चौंकाएंगे भी, और इसलिए चौंकाएंगे क्योंकि आपने सुना ही नहीं होगा इन नामों को मंत्रिमंडल में क्यों शामिल किया जा रहा है, किस रूप में किया जा रहा है। और इसको जब शामिल किया जा रहा है तो जैसे मतुआ सम, समुदाय के शांतनु ठाकुर वेस्ट बंगाल से आते हैं, आप कहेंगे अच्छा इनको भी शामिल कर दिया गया। इसी तरीके से जॉन वर्ला वेस्ट पश्चिम बंगाल से आते हैं, यह वहां पर मिशन से जुड़े हुए हैं। रामकृष्ण मिशन से सुभाष सरकार पश्चिम बंगाल से जुड़े हुए हैं, इनको भी वहां पर ले आया गया। अलग अलग नाम है, लेकिन इन नामों के चक्कर में ना फंसिए। समझिए ये कि जब ताकत सिर्फ दो के पास है और इस देश की स्थितियों के भीतर सबसे बड़ा गुना इस देश की नीतियों की वजह से हुआ है, वह नीतियां जो पीएमओ में बनती है, वह नीतियां जिसपे मोहर देश के प्रधानमंत्री की लगती है, वह नीतियां इस देश के भीतर में जिसे गृह मंत्रालय संभाले हुए है, और इस देश के भीतर में जो भी त्रासदी इस दौर में देखी गई उसकी जिम्मेदारी जिन पर होनी चाहिए उन पर नहीं है, क्योंकि वह ताकत के साथ है, यानी पावर उनके पास है लेकिन कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। और अब जो 77 लोग मंत्रिमंडल में हैं तो सबको रिस्पॉन्सिबिलिटी है लेकिन पावर उनके पास नहीं है। तो पावर विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी विदाउट पावर, यह खेल सियासत का ऐसा है जिसमें राजनीतिक जमीन किसकी कहां कब काट दी जाए पता ही नहीं चलेगा, और जब पता नहीं चलेगा तो उसमें खुद ब खुद आपकी ताकत आगे बढ़ जाएगी। लेकिन आखिरी सवाल, क्या वाकई ये मोदी सरकार के लिए आने वाले वक्त में खतरे की घंटी तो नहीं? जब आप मैसेज अपने पार्टी के भीतर के उन नेताओं को सात साल तक पाल पोस कर बड़ा करते हैं, कद बड़ा करते हैं, उनके इर्द गिर्द जो मंडली बनती चली जाती है और मैसेज उसके बाद यह दिया जाता है अब आपकी जरूरत नहीं, अब दूसरे की जरूरत है, उनको वक्त दिया जाए, उनको पनाह दी जाए, उनको जिम्मेदारी सौंपी जाए, तो ऐसे में धीरे धीरे हर के जहन में यही तो सवाल उभरेगा कि उसकी उपयोगिता सिर्फ और सिर्फ ऊपर बैठे हुए एक शख्स के इशारे पर टिकी हुई है? और अगर ऐसा है, जिसको शायद अब उत्तर प्रदेश चुनाव के वक्त आरएसएस समझ चुकी है, और इसीलिए आरएसएस का पूरा ताना बाना 2024 के मद्देनजर उत्तर प्रदेश के चुनाव पर आ टिका है, जहाँ पर वो चाहती है चेहरा कौन हो, जहाँ पर वो चाहती है संगठन किस रूप में काम करे, जहाँ वो चाहती है कि किस रूप में किसको ज़िम्मेदारी दी जाए और ताकत भी दी जाए। और मैसेज आरएसएस के भीतर से क्या वाकई निकलना शुरू हो गया है? और अगर निकल रहा है, और अगर यह संदेश बहुत साफ है कि 2024 तक तो तभी पहुँच पाइएगा जब 2022 में आगे बढ़ जाइएगा, तो फिर आखिरी दृष्टि आपको इस दिशा में डालनी ही होगी जहाँ पर जिनके इस्तीफे लिए गए उनके नाम, उनके मंत्रिमंडल को एक बार आकलन कीजिए और समझने की कोशिश कीजिएगा जिनके हथेली पे अब यह मंत्रिमंडल सौंपा जाएगा, क्या वो वाकई स्वतंत्र तौर पर काम करते हुए नजर आएँगे? और जो थे क्या वो नजर आ रहे थे? यह किस रूप की हिमाकत है या किस रूप का मंत्रिमंडल है? तो आखिरी कमेंट, पहली बार इस देश के भीतर में मंत्रिमंडल विस्तार भी एक इवेंट में तब्दील हो गया। कहते हैं सरकार इवेंट मैनेजमेंट करना जानती है और प्रधानमंत्री मोदी इसमें हुनरमंद हैं सबसे ज्यादा। तो मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, लेकिन मंत्रिमंडल की उपयोगिता और मंत्रिमंडल के भीतर चुनाव या राज्यों में समुदायों के चुनाव में वोट पाने से हटकर कोई देखने को अगर तैयार नहीं है तो फिर किसी को कोई भी विभाग दे डालिए, उसका क्या महत्व होगा यह सोचिए जरूर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।